वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का state pcs preparation में, जो कि हिस्सा है Study For civil services का। और ये है हमारी day wise series. Day wise series में आ, ये जो है ये अगला भाग है आ, सुप्रीम कोर्ट का। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट का एक भाग मैं आपको बता चुका हूँ, आपने नहीं देखा है जाकर के देख लो। ये है सर्वोच्च न्यायालय का भाग दो। इसके अंतर्गत हम सर्वोच्च न्यायालय के बचे हुए पॉइंट्स देखेंगे और सर्वोच्च न्यायालय से आए हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी लगाएंगे जो पीसीएस वगैरह में पूछे गए। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के जल्दी से शुरू करते हैं, क्योंकि समय बहुत कीमती है आपका भी और मेरा भी, दोनों का ही। चलिए देखते हैं। अनुच्छेद एक सौ सत्ताईस के तहत सर्वोच्च न्यायालय के किसी भी सत्र के लिए न्यायाधीशों का कोरम या गणपूर्ति को पूरा करने हेतु राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के साथ सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। अब इस लाइन का मतलब क्या है यह समझो आप। देखो, सुप्रीम कोर्ट में किसी भी मामले की सुनवाई के लिए कम से कम आपको जो है तीन जज चाहिए कम से कम। <clears throat> ठीक है, ध्यान रखना। अगर सुप्रीम कोर्ट में किसी भी मामले की सुनवाई करनी है तो कम से कम तीन जज चाहिए ही चाहिए। तीन से कम जज नहीं हो, हो मतलब अगर दो जज हैं तो फिर सुनवाई नहीं होगी, सीधी बात है। ये कोरम है, कोरम मतलब गणपूर्ति है। अगर कोई केस की सुनवाई होनी है तो कम से कम तीन जज चाहिए, ये नियम है। और ये संख्या हमेशा विषम ही होगी, तीन होगा, पाँच होगा, सात होगा। ऐसा क्यों? <clears throat> ऐसा इसलिए ताकि कोई फैसला आ पाए। <clears throat> अब मान लो सात जज हैं, चार एक तरफ हो गए, तीन एक तरफ हो गए, तो जिधर चार होंगे उधर फैसला चला जाएगा, है ना। सात जज कभी भी बराबर नहीं हो सकते। ऐसा नहीं होगा कि एक तरफ साढ़े तीन, एक तरफ साढ़े तीन, ऐसा कैसे हो जाएगा। पाँच हैं तब भी स्थिति हो सकती है एक तरफ तीन, एक तरफ दो, या ऐसा भी हो सकता है एक तरफ चार, एक तरफ एक, तो भी फैसला आ जाएगा। तीन है तो भी आ सकता है एक तरफ दो, एक तरफ एक, इस तरीके से आ सकता है। तो संख्या विषम ही होगी। अगर हमने संख्या कर दी छः तो फिर मामला टाई हो सकता है तीन तीन से, तो फिर फैसला कैसे आएगा, है ना। तो ये संख्या विषम ही होगी। तो हमें तीन जज चाहिए। <clears throat> अब सुप्रीम कोर्ट में जज कोई बहुत ज़्यादा तो है नहीं, टोटल जजों की संख्या ही चौंतीस है, बात समझ रहे हैं। और केस हज़ारों में है, करोड़ों में है, तो फिर कैसे काम बने। <clears throat> तो बहुत बार जैसे क्या होता है कि किसी भी मामले की सुनवाई के लिए हमें कितने जज चाहिए, कम से कम तीन जज चाहिए। ठीक है, अब हो रहे हैं दो, एक की और आवश्यकता है। <clears throat> तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश क्या करेगा, एक तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति कर देगा। जैसे वो किसी हाई कोर्ट में जाएगा और हाई कोर्ट के जज को पकड़ के यहाँ पर खड़ा कर देगा और कहेगा तुम सुनवाई करो।
है ना। हाँ, तो किसी हाई कोर्ट के जज की नियुक्ति यहाँ पर प्लस वन में कर दी जाएगी, ठीक है। और ये तभी तक काम करेगा जब तक ये केस चलेगा, ठीक है। इससे क्या होगा, हमारा कोरम पूरा हो गया और केस हमारा सुनना शुरू हो जाएगा। अब ये जो हाई कोर्ट का जज जो है, ये जो यहाँ न्यायाधीश के रूप में काम करेगा, इसी को कहा जाएगा तदर्थ न्यायाधीश, ध्यान रखना। और ये केवल तभी तक रहेगा जब तक ये केस चलेगा। जैसे ही केस का रिजल्ट आ जाएगा वैसे ही ये ऑटोमेटिक अपने हाई कोर्ट में वापस लौट आएगा। आई बात समझ में नहीं आई? तो ये होता है तदर्थ न्यायाधीश। सर्वोच्च न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित, एक सेकंड, सर्वोच्च न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामले की सुनवाई के लिए न्यायाधीशों की संख्या कम से कम पाँच होनी चाहिए। कोई साधारण केस है तो तीन जजों से भी काम चल जाएगा, लेकिन अगर संविधान की व्याख्या की बात आई तो भैया कम से कम पाँच जज चाहिए, ठीक है। हाँ, इसे कहते हैं संविधान की पीठ। ये संख्या हमेशा विषमी होगी, जैसा मैंने ऊपर आपको बताया। अभी तक की जो सबसे बड़ी संवैधानिक पीठ थी वो तेरह जजों की थी, ध्यान रखना, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के बाद में, ठीक है। उसको भी मैं आपको बताऊंगा केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य का केस क्या था। संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनतीस के अनुसार उच्चतम न्यायालय अभिलेख न्यायालय भी है। उच्चतम न्यायालय को अपनी अवमानना किए जाने पर या गरिमा गिराए जाने पर दंड देने की शक्ति भी प्राप्त है। अभिलेख न्यायालय का मतलब है कि एक बार जो केस सुप्रीम कोर्ट में चला गया, उसका फैसला आ गया, तो अगर दोबारा ही वैसा केस आता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट को आधार बना करके फैसला दिया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि इसकी ये एक रिकॉर्ड है, ये एक रिकॉर्ड कोर्ट है, ध्यान रखना, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के अभिलेख न्यायालय होने का अर्थ है कि इसके सभी फैसले साक्ष्यात्मक मूल्य के होते हैं। यानी अगर सुप्रीम कोर्ट में मान लो कोई केस आया और अगर वैसा ही केस दोबारा 20 साल बाद किसी हाई कोर्ट में आया तो हाई कोर्ट दोबारा इतना टाइम नहीं लगाएगा, उसी को आधार बना करके सुप्रीम कोर्ट के केस को आधार बना करके फैसला दे देगा। अनुच्छेद 132 से 136 के तहत सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार का उल्लेख किया गया है कि मतलब कौन-कौन अपील कर सकता है सुप्रीम कोर्ट में। संविधान के अनुच्छेद 136 के अंतर्गत अपील कर अपील के लिए उच्चतम न्यायालय की विशेष इजाजत है। अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के अंतर्गत फैसलों या आदेशों का उच्चतम न्यायालय द्वारा पुनर्वलोकन भी किया जा सकता है। जुडिशियल मतलब सॉरी, इसे हम बोलते हैं हाँ मतलब पुनर्वलोकन किया जा सकता है। इसका मतलब यह है कि मान लो सुप्रीम कोर्ट ने आज कोई फैसला दे दिया और अगर उसे लगता है कि नहीं ये फैसला सही नहीं था तो आने वाले समय में उसे बदल भी सकती है। जैसे एक एग्जांपल आपको देता हूँ, बेरूवाड़ी मामले में 1960 में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया कि प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है, अतः इसमें कोई संशोधन भी नहीं हो सकता। लेकिन केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के बाद में सुप्रीम कोर्ट ने 1960 के फैसले को बदल दिया, ठीक है।
उन्नीस सौ बहत्तर में आया था, उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में, तिहत्तर में आया था शायद, ठीक है। ये अभी हो सकता है ये डेट मुझसे मिस हो रही हो, लेकिन हाँ करीब बारह तेरह साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि इस फैसले को बदल दिया और केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के केस में कहा कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, अभिन्न अंग है और इसमें संशोधन हो सकता है। तो 1960 में दिए गए अपने फैसले को उन्नीस सौ बहत्तर में उन्होंने बदल दिया। इसे ही कहते हैं पुनर्वलोकन। जनहित याचिका की अवधारणा भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतालीस ए में निहित है, ठीक है। हम्म उनतालीस ए में निहित है ताकि विधि की मदद से त्वरित सामाजिक न्याय की रक्षा तथा वितरण सुनिश्चित किया जा सके। 1980 के दशक से पहले केवल पीड़ित पक्ष के लिए न्यायालयों के दरवाजे, मतलब पीड़ित पक्ष न्यायालयों के दरवाजे खटखटा सकते थे। आपातकाल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने जनहित याचिका के माध्यम से लोगों को सुविधा प्रदान करनी चाहिए, जिसमें जनता में से कोई भी व्यक्ति या कोई गैर सरकारी संगठन सार्वजनिक हित के मामलों के लिए कानूनी सहायता मांग करने के लिए अदालत जा सकता है। यानी अब ऐसा नहीं है कि मुझे समस्या है तो ही मैं कोर्ट जाऊंगा। अगर मैं देख रहा हूं कि किसी व्यक्ति की वजह से पर्यावरण का नुकसान हो रहा है तो मैं उस व्यक्ति को भी कोर्ट में घसीट सकता हूं, भले मेरा उससे लेना देना हो या ना हो। बात समझ रहे हैं? तो पब्लिक के न्याय के लिए, पब्लिक के भले के लिए, समाज के भले के लिए कोई भी व्यक्ति कोर्ट जा सकता है <clears throat> और जो अपील डाली जाएगी वो होगी पीआईएल, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, ध्यान रखना। न्यायमूर्ति पीएन भगवती और न्यायमूर्ति वी आर कृष्ण अय्यर अदालत में जनहित याचिकाओं को स्वीकार करने वाले पहले न्यायाधीशों में से थे। पीआईएल हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों में ही दायर की जा सकती है, ध्यान रखना। जनहित याचिका या तो आप सुप्रीम कोर्ट में लेके जाओ या हाई कोर्ट में लेके जाओ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जनहित याचिका जारी नहीं होती है, ध्यान रखना, ठीक है। पीआईएल शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? अमेरिका से हुई है भाई, ठीक है। <clears throat> Bharat में न्यायिक पुनर्वलोकन का आधार विधि के शासन की अवधारणा है। संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सुप्रीम कोर्ट के पास है, सही बात है। सुप्रीम कोर्ट को कहते हैं भारतीय संविधान का संरक्षक और अभिभावक। कोलगेट आवंटन घोटाल घो, घोटाले में सुप्रीम कोर्ट ने सीबीआई को पिंजरे में बंद तोता कहा था। अनुच्छेद 143 के अंतर्गत राष्ट्रपति विधि या तथ्य के व्यापक महत्व के मुद्दे को मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट से परामर्श ले सकते हैं, <clears throat> ठीक है। यानी अगर भारत के राष्ट्रपति चाहें तो किसी भी मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट से, जो महत्वपूर्ण मुद्दा है, ठीक है ना, तो किसी भी ऐसे मुद्दे पर जो महत्वपूर्ण है उस पर सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकते हैं, ठीक है।
सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने का अधिकार संसद के पास है। अगर सुप्रीम कोर्ट, अगर सुप्रीम कोर्ट को कोई एक्स्ट्रा शक्ति देनी है तो वो संसद देगी, ध्यान रखना। देश के किसी भी न्यायालय में चल रहे मामला या वाद को अन्यत्र भेजने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट के पास है। भारतीय संविधान के आधारभूत संरचना के सिद्धांत का स्रोत सुप्रीम कोर्ट द्वारा की गई व्याख्या है। संविधान के अनुच्छेद 141 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारत के सभी न्यायालयों के लिए बाध्यकारी होती है। देखो आगे ना, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, ये उन्नीस सौ तिहत्तर का है, बहत्तर नहीं है, तिहत्तर है। केशवानंद भारती उन्नीस सौ तिहत्तर के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान की मूल ढांचा का सिद्धांत प्रतिपादित किया, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं आपको आगे बताऊंगा, इसको स्पेशल एक्सप्लेन करूंगा मैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 124(2 के अनुसार सुप्रीम कोर्ट का कोई न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधित करके अपना इस्तीफा दे सकता है। राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर व मुद्रा सहित अधिपति द्वारा सुप्रीम कोर्ट के प्रत्येक न्यायाधीश की नियुक्ति भी करते हैं। अगस्त 2002 में तत्कालीन राष्ट्रपति अब्दुल कलाम ने गुजरात में चुनाव में चुनाव आयोग तथा सरकार के बीच उठे विवाद के संबंध में अनुच्छेद 143 के तहत सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांगी थी। अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव आयोग की शक्तियों की सीमाओं से संबंधित मुद्दे, आयोग के अधिकार क्षेत्र, शक्तियों पर अनुच्छेद 174 का प्रभाव और क्या आयोग किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा की सिफारिश कर सकता है, इस संबंध में राष्ट्रपति ने सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांगी थी, ध्यान रखना। तेईस दिसंबर तेईस सितंबर 2003 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने न्यायमूर्ति भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति बी एम शाह के एक महत्वपूर्ण निर्णय द्वारा भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति का महिमा मंडन किया गया था। कोर्ट ने कहा कि महिलाओं के लिए सरकारी कॉलेज के प्रधानाचार्य के तौर पर होने वाली नियुक्तियों में महिलाओं को दी गई वरीयता संविधान के अनुच्छेद चौदह और पंद्रह या सोलह का उल्लंघन नहीं है। ठीक। कमल नारायण सिंह सबसे कम अवधि के लिए भारत के मुख्य न्यायाधीश रहे। यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ अब तक भारत के सबसे लंबे समय तक पद पर रहे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। <clears throat> भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य के मामले में संभावित अधिनिर्णय के सिद्धांत को माना है। अब यहाँ पर हम देखते हैं सुप्रीम कोर्ट से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इन्हें देख लो, बस ज़्यादा कुछ नहीं है, थोड़ा जूम कर देता हूँ। 124 में मिलेगा सुप्रीम कोर्ट की स्थापना, 124 ए में मिलेगा राष्ट्रपति न्यायिक नियुक्ति आयोग, <clears throat> नेशनल जुडिशियल कमीशन, बट ये बना नहीं है अभी। राष्ट्रपति न्यायिक नियुक्ति आयोग के कार्य। 124 सी में मिलेगा संसद के कानून बनाने की शक्ति, 125 में न्यायाधीशों का वेतन, 126 में कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, 127 में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति, 128 में सुप्रीम कोर्ट के बैठकों में सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति।
एक सौ उनतीस में अभिलेख न्यायालय के रूप में उच्चतम न्यायालय, 130 में सुप्रीम कोर्ट के अधिविष्ट स्थान के कहाँ कहाँ लग सकता है, तो वैसे तो दिल्ली में ही लगा है, लेकिन दिल्ली के बाहर भी अगर सुप्रीम कोर्ट लगना चाहे तो लग सकता है। <clears throat> 131 में सुप्रीम कोर्ट के मौलिक अधिकार क्षेत्र। 131 में केंद्रीय विधियों की संवैधानिक वैधता से जुड़े मुद्दों के बारे में सुप्रीम कोर्ट का विशेष अधिकार, ठीक है, हाँ। 132 में कुछ मामलों में उच्च न्यायालय से अपीलों में सर्वोच्च न्यायालय की अपीली अधिकारिता। 134 में सुप्रीम कोर्ट के आपराधिक मामलों में अपीली क्षेत्र। 134 में सुप्रीम कोर्ट में अपीली, अपील हेतु प्रमाण पत्र। 135 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा वर्तमान विधियों के अंतर्गत संघीय न्यायालय के क्षेत्राधिकार तथा शक्तियों का उपयोग। इन्हें नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रखना। 136 सुप्रीम कोर्ट द्वारा अपील के लिए विशेष अवकाश। 137 सुप्रीम कोर्ट द्वारा फैसलों तथा आदेशों की समीक्षा। 138 सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्राधिकार का विस्तारित करना, जो कि संसद का अधिकार है। एक सौ उनतालीस कतिपय विषयों पर रिट जारी करने की सुप्रीम कोर्ट की शक्ति, ध्यान रखना। एक सौ उनतालीस है कुछ मामलों में अन्य उच्च न्यायालयों से सुप्रीम कोर्ट में स्थानांतरण कराने की शक्ति। 140 में सुप्रीम कोर्ट की अनुषंगिक शक्तियां। 141 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा घोषित विधियों का सभी न्यायालयों पर लागू होना। 142 सुप्रीम कोर्ट के आदेशों तथा आदेशों तथा साथ अन्वेषण आदि से संबंधित आदेशों का प्रवर्तन कराना। 143 राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय से सलाह करने की शक्ति। 144 सिविल तथा न्यायिक अधिकारियों का सर्वोच्च न्यायालय का सहायक होना। 144 विधि की संवैधानिकता से जुड़े मुद्दों के निस्तारण के लिए विशेष प्रावधान। 145 न्यायालय के नियम। 146 सुप्रीम कोर्ट के पदाधिकारी सेवक तथा व्यय। एक सौ सैंतालीस व्याख्या। इसी के साथ ये टॉपिक हुआ हमारा समाप्त। अब हम देखेंगे इस टॉपिक से जुड़े हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। चलिए अब देखते हैं इससे जुड़े हुए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। यहाँ पर आप देख लीजिए, पहला क्वेश्चन है एमपीपीसीएस 2013 में आया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट का उद्घाटन किस तिथि को हुआ है? तो ध्यान रखना 28 जनवरी 1950 को हुआ है। बना 26 जनवरी को है, बट उद्घाटन इसका 28 जनवरी को हुआ है, ध्यान रखना। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो हम लोग आ, मतलब सुप्रीम कोर्ट भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई है, ठीक है। आ, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये थोड़ा ध्यान देने योग्य है, उन्नीस सौ तिरपन जो है ये तो बिल्कुल गलत लिखा है। हाँ, अगर यहाँ पे 1935 होता तो एक एक प्रकार को ये सवाल ठीक होने की संभावना रहती, लेकिन हाँ अब यहाँ पे ये नहीं है तो फिर भारतीय संविधान के द्वारा इसकी स्थापना की गई है, ध्यान रखना। न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने का अधिकार किसके पास है? तो संसद के पास है, ध्यान रखना। अभी इस पॉइंट को हमने पढ़ा था, ठीक है। <clears throat> ये देखो, सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या वर्तमान में कितनी है? ठीक है, तो वर्तमान में अगर देखा जाए तो आज के समय पर जो संख्या है, आज के समय के हिसाब से देखेंगे तो ये है चौंतीस। चौंतीस मतलब तैंतीस प्लस वन, इसमें से कोई ऑप्शन नहीं है तो ये सवाल फिर आज के हिसाब से गलत है। उस समय के हिसाब से जो है वो सही रहा होगा जब पूछा गया होगा उन्नीस सौ बानवे में या दो हज़ार पंद्रह में, है ना, पीसीएस मेंस में आया है, लेकिन आज के समय में आएगा तो आप आंसर करोगे तैंतीस प्लस वन यानी चौंतीस। आगे देखते हैं भाई, संविधान का कौन सा अनुच्छेद सुप्रीम कोर्ट को उसके द्वारा दिए गए फैसले अथवा आदेशों के पुनर्वलोकन हेतु अधिकृत करवाता है? ये ये किस शक्ति के अंतर्गत है? तो अभी जो हमने इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखे थे उसमें ये था अनुच्छेद एक सौ सैंतीस, सैंतीस ध्यान रखना। सुप्रीम कोर्ट द्वारा सुनाए गए फैसलों या आदेशों के पुनर्वलोकन के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है। ठीक है, चलिए देखते हैं। भारत के राष्ट्रपति को ऐसे फैसलों के पुनर्वलोकन का अधिकार प्राप्त है, सही बात है, नहीं सॉरी ये तो नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया तो फिर राष्ट्रपति उसको इस तरीके से नहीं बदल सकते। उच्चतम न्यायालय को अपने द्वारा सुनाए गए फैसलों या आदेशों को पुनर्वलोकन करने की शक्ति प्राप्त है, बिल्कुल मैंने एग्जाम्पल भी दिया था बेरूबाड़ी मामले में 1960 में और फिर केशवानंद भारती उन्नीस सौ तिहत्तर में। मंत्रिमंडल को भारत के राष्ट्रपति की अनुमति से सुप्रीम कोर्ट के फैसलों या आदेशों के पुनर्वलोकन का अधिकार प्राप्त है, नहीं। सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसलों या आदेशों के पुनर्वलोकन का अधिकार नहीं है, ये भी गलत है, तो ऑप्शन बी केवल इसका करेक्ट है, बाकी सब गलत है। ठीक है, आगे देखते हैं, फिर से वही सवाल है, ऊपर वाला ही है, कोई खास नहीं है, देख लो यहाँ पे। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से इनके बारे में कौन सा कथन सही है, तो सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसलों को परिवर्तित करने का अधिकार है। ठीक है, बाकी ये भी गलत है और ये भी गलत है, ये भी गलत है, ध्यान रखना। चलिए आगे देखते हैं। केंद्र व राज्यों के बीच होने वाले विवादों का फैसला करने की उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? तो ये मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है। देखिए मूल अधिकारिता का अंतर्गत ये हुआ, मूल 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 अधिकारिता का मतलब ये हुआ कि ये कुछ ऐसे केस होते हैं जो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में ही जाते हैं, वो इधर उधर नहीं जाते हैं। जैसे अगर स्टेट वर्सेस स्टेट हो जाए, ठीक है, अगर किसी मामले में दो राज्य आमने सामने आना, एक तरफ एक राज्य एक तरफ एक राज्य, तो ये किसी हाई कोर्ट में नहीं जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। अगर सेंट्रल वर्सेस स्टेट हो जाए तो भी मामला सुप्रीम कोर्ट में ही जाएगा। तो ये इनके मूल जो है अपीली क्षेत्र हैं, तो ये इसके अंतर्गत शक्ति आती है। ठीक है, तो ध्यान रखना ऑप्शन सी।
आगे देखो, भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि इसके सभी फैसलों का साक्ष्यात्मक मूल्य होता है और इस पर किसी भी न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। यानी अगर सुप्रीम कोर्ट ने किसी मुद्दे पर कोई फैसला दे दिया तो वो फैसला फिर भारत की सभी अदालतों पर लागू होगा। बात समझ रहे हो कि नहीं? उसे फिर हर जगह मान्यता प्राप्त होगी। ठीक है, तो ये चीज़ महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना। अभिलेख न्यायालय का मतलब यही होता है, मैंने आपको बताया था। अगला प्रश्न देखिए थर्टी फाइव, किसको अभिलेख न्यायालय कहा जाता है? ऑप्शन ए है केवल उच्च न्यायालय, केवल सर्वोच्च न्यायालय। सही जवाब होगा ऑप्शन सी, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय दोनों को। ठीक है, ध्यान रखना दोनों ही रिकॉर्ड कोर्ट होते हैं। ठीक है, और दोनों के जो जो फैसले होते हैं वो पूरी जगह लागू होते हैं। आगे देखो, सुप्रीम कोर्ट मामलों की सुनवाई दिल्ली में करता है किंतु अन्य जगह भी कर सकता है। कब कर सकता है ऐसा? तो ऐसा वह तभी कर सकता है जब राष्ट्रपति से वह सलाह मशवरा कर ले। यानी वैसे तो दिल्ली में ही है सुप्रीम कोर्ट, लेकिन दिल्ली के अलावा भी अगर कहीं लगना चाहे तो राष्ट्रपति के अनुमोदन से, यानी राष्ट्रपति से सलाह मशवरा करके सुप्रीम कोर्ट भारत में अन्य स्थानों पर भी लग सकता है, ध्यान रखना। सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत कब दिया? तो मैंने कई बार आपको बताया, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में, ध्यान रखना ये है मूल ढांचा। मूल ढांचे का मतलब ये हो गया कि संसद संविधान में संशोधन तो कर सकती है, लेकिन कोई ऐसा संशोधन नहीं कर सकती जिससे संविधान के मूल ढांचे पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो जाए, ध्यान रखना। और सुप्रीम कोर्ट की शक्तियां मूल ढांचे के अंतर्गत ही आती हैं, इसीलिए सरकार कभी भी ऐसा कोई काम नहीं कर सकती जो सुप्रीम कोर्ट की शक्तियों को कम करे, संविधान में संशोधन करके भी, ध्यान रखना। ठीक है, आगे देखो थोड़ा सा, ये देखो, सुप्रीम कोर्ट में अब तक की दूसरी सबसे बड़ी खंडपीठ किस केस में बनी है? तो देखो, सबसे बड़ी खंडपीठ बनी थी केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में तेरह जजों की, मैंने आपको बताया। यहाँ पर पूछ रहा है दूसरी, तो दूसरी बनी थी गोलकनाथ मामले में ग्यारह जजों की। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। तो ये हुए हमारे कुछ इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। इस तरीके के सवाल आपको प्री और मेंस परीक्षाओं में देखने को मिलते हैं। ठीक है, चाहे आप beo का मेंस दोगे वहाँ पर भी ऐसे ही मिलेंगे, चाहे आर ओ आर ओ का या पी सी एस का। ठीक है, तो इसको बढ़िया अच्छे से पढ़ लो, मेहनत कर लो, हमारे नोट्स से कुछ भी बाहर नहीं जाएगा पेपर में। मेहनत करते रहिए, तैयारी करते रहिए। बाकी जब ये टॉपिक खत्म हो जाएंगे ना तो मैं इनके सबके आपको प्रॉपर पाँच पाँच सौ छः छः सौ क्वेश्चन लगवाऊंगा टॉपिक वाइज, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। मेहनत करते रहिए, तैयारी करते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।